बाल ब्रहमचारी एनंत्रिबुशित रह्मकेश्पचेतन्य महाराश ने कहा कि मन की सुन्दर्ता से भगवत प्राप्ति की पात्रता बढ़ती है हमारी भगवत भक्ती राश्ट भक्ती के समान जुड़ी होनी चाहिए दुख चाहे कितना भी आये धर्म का पत नहीं छोड़ना चाहिए इस सम्मल में राजा हरिश्चंत की कता को याद करें जब सनातन धर्म की सोच में परिवर्तन आया तब से धर्म परिवर्तन क्यों अगसर हुए हैं धर्म परिवर्तन से पतन होगा उत्थान नहीं जो में में करता है उसमें हेंकार वे अभिमान चलगता है जो अपनी सफलता का श्रे स्वयम लेक्ट है उसकी निंदा होती है एवम उपवास का पात्र बनता है मनुश्य के जीवन में संका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है संतशी गुरुवार को हरिशेवा उदासीन सनातन मंदिर में चातुरमास प्रवचन के तैस्षदालू समुदाय को समुदित कर रहे थे उन्होंने कहा कि तीर्थ में मलीन शरीर से मलीन वस्तरों से नहीं नहाना चाहिए कथा के प्रारम में गायत्री आचारिये ने भजन पेशक शक्दालू को भाव विबोर कर दिया नारेन स्वामी ने कहा कि बिना भक्ति के प्रते कुपलब्दी अपून है प्रवक्तर अश्निकांत आचारे ने वता कि अकिल भारत वर्षिय धर्मसंग स्वामी करपात्री पाउंडेशन एम हरिशेवा अधासे नाश्रम सनातन मंदरी के सहीं कृतावधान में बाल ब्रह्मचारी संतन प्रकेश्वर चेतन्य महराज के सानेधि में मेवाड की पावन धरा पर दूसरी बाद धर्म नगभी भिलवाडा में 13 से 19 सितंबर तक 100 कुंडिये श्री गणेश लक्षमी महा यग्ये होगा काशी के विद्वान पंडितो द्वारा होने वाले इस यग्ये से पूर्व माताओं बहनों की कलश्यात्रा 13 सितंबर को निकाले जाएगी कलश्यात्रा वे यग्ये में आमंत्रन देने के लिए पिले चामल देने की परंपरा निभाई जा रही है पेच के वालाजी मंदीर से निकलने वाली है कलश्यात्रा गोल पियाओ सरकारी दर्वाजा बाजार नंबर 3 आरिय समाजोड हरीबाई कचोरी मार्क तोतला भवन वीर सावर कर चोक होते हुए हरीश्यवा दाम पहुंचेगी यात्रा में महिलाएं केसरिया वसर पहन का सिर पर कलश ठारन करते हुए चलेंगी शोबा यात्रा में बैंड बाजे वे गोड़े भी शामिल होंगे